दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं जस्तिन बेबर एक बहुती बड़े सेलिब्रिटी है जिनकी हाली में भारत आने की नियूस सामने आ रही थी लेकिन वो किसी कारणवस भारत नहीं आए लेकिन अब यह बात पता चल रही है कि वो किस कारण भारत नहीं आए जस्टिन बैबर ने यहां दिखाने के लिए एक वीडियो साजा किया है कि उन्हें अपने आने वाले संगीत कारेकरमों को क्यों स्थागित करना पड़ा 28 वर्षिय गायक जस्टिन बैबर ने खुलासा किया है कि उन्हें एक दूडला फेस की एक बिमारी का पता चला है जिससे उनके चेहरे का आदा हिसा लकवा ग्रस्त हो गया है और इसलिए उन्होंने अपना दौरा तब तक के लिए स्थागित कर दिया है जब तक की वे ठीक नहीं हो जाते ग्रैमी वीनर जस्टिन ने शुकरवार को इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन्होंने अपने हालत के बारे में बात की उन्होंने कहा कि वे रामसे हंट सिंड्रॉम से पीडित है जो चेहरे के पक्षागात का कारण बनता है और दाद के प्रकोप के माध्यम से चेहरे की नसो को प्रभावित करता है उन्होंने अपने फैंस के साथ एक वीडियो शेयर किया जिसमें उन्होंने बताया मेरा सरीर मुझे बता रहा है कि मुझे धीमा होना है मुझे उमीद है कि आप लोग समझ गए होंगे उन्होंने दिखाया कि कैसे उनकी एक आँक नहीं जपक रही है और कहा मैं अपने चेहरे के इस तरफ मुस्कुरा नहीं सकता दोस्तों आपकी इस खबर पर क्या रहा है कमेंट करके ज़रू बताएं साथ यह से और भी वीडियो श्पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करना तो को भी न भूले